ऑलराइट, सो मेरे पास ये उड़ती हुई खबर आई है कि आप Amazon पर अपने प्रोडक्ट्स बेचना शुरू करना चाहते हो, बट आपके पास GST नहीं है। तो आप ये फिगर आउट करने की कोशिश कर रहे हो कि क्या आप Amazon India पर bina gst के प्रोडक्ट्स बेच सकते हो। वेल, इस वीडियो में आपको मैं इसका आंसर बहुत ही सरल तरीके से दे दूंगा। वेल, मेरे पास आपके लिए एक गुड न्यूज़ है और एक बैड न्यूज़ है। हर मूवी की तरह पहले हम बैड न्यूज़ को सुनते हैं ताकि हम गुड न्यूज़ के साथ खुश होकर इस वीडियो को देखकर लाइक और सब्सक्राइब करके जरूर जाएं। बुरी खबर कुछ ऐसी है कि अगर आप Amazon की वेबसाइट पर भी जाके देखो, जो है sellercentral.amazon.in, यहां पर आपको क्लियरली ये दिखाया जाएगा कि you need these three things to register as a seller on Amazon India. Number one, आपका GST number, नंबर टू, आपका पैन कार्ड, और नंबर थ्री, एक एक्टिव बैंक अकाउंट जहां पर Amazon आपको पे कर सके। इसके साथ साथ आपको एक क्रेडिट कार्ड की जरूरत भी पड़ेगी, जो इन्होंने यहां पर नहीं लिखा है, because जब आप Amazon पर एडवर्टीजमेंट्स चलाते हो, Amazon requires you to have a credit card on file, because कभी-कभी अगर आपके खर्चे ज़्यादा हो जाएं और आपके Amazon अकाउंट के अंदर उतने पैसे ना हो तो Amazon आपके क्रेडिट कार्ड को चार्ज करेगा। सो ये चार चीज़ों की ज़रूरत तो आपको पड़ने ही वाली है। इसका मतलब सीधी-सीधी बात यह है कि आप Amazon.in पर bina GST के बेच नहीं सकते हो। और ये थी मेरी छोटी सी बट थोड़ी सी बुरी खबर आपके लिए। बट क्योंकि आप इस वीडियो को देख रहे हो और आप मेरे चैनल तक पहुंच गए हो, मैं आपको एक गुड न्यूज़ भी देने वाला हूं, जिसकी वजह से आप Amazon पर प्रोडक्ट बेच पाओगे, वो भी bina GST के, अगर आप चाहो तो। ऑलराइट, सो ये लंबा आंसर है क्या? सो मैं आपको अब ये बताना चाहता हूं कि आप Amazon पर bina GST के प्रोडक्ट्स बेच सकते हो,
नहीं, मैं नहीं मानता।
पर आप ऐसा Amazon.in यानी कि इंडियन मार्केट में नहीं कर पाओगे। अगर आपको Amazon USA, जो Amazon का सबसे बड़ा मार्केट है, जहां से Amazon की जर्नी की शुरुआत हुई है, जहां Amazon के सबसे ज्यादा कस्टमर्स है, ऑलमोस्ट 20 करोड़ लोग Amazon.com पर हर मंथ विजिट करते हैं to buy their products for their daily use, for gifting, for other purposes. तो अगर आपको Amazon.com पर बेचना है तो आपके पास एक ऑप्शन होता है to sell as an individual where you do not need to have a GST number. इसके लिए बेसिकली आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको डायरेक्टली Amazon.com सेलर सेंट्रल पर रजिस्टर करना पड़ेगा, जिसका URL है sellercentral.amazon.com। आप sellercentral.amazon.in से जब रजिस्टर करते हो तब आपको GST की नीड पड़ती है। जब आप सीधे .com पर रजिस्टर करोगे आपको GST की नीड नहीं पड़ेगी। अब इसके साथ साथ मैं आपको ये बताना जरूर चाहता हूं कि there are three ways you can register on Amazon.com. You can register as an individual, मतलब आप सिर्फ अपनी आइडेंटिटी के साथ, अपने बैंक अकाउंट के साथ, अपने क्रेडिट कार्ड के साथ, अपने एड्रेस प्रूफ के साथ रजिस्टर कर सकते हो as a seller. The other option is to register as a Indian business. अब वो चाहे आपका बिजनेस प्रोप्राइटरशिप का हो, प्राइवेट लिमिटेड हो या एक पार्टनरशिप हो, आप तीनों टाइप के बिजनेसेस से भी रजिस्टर कर सकते हो। और तीसरा तरीका होता है to register with your US business, जिसके लिए आपको पहले यूएस बिजनेस रजिस्टर करना पड़ेगा। अब इसके बारे में अगर आपको और जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल पर बाकी वीडियोस भी देख सकते हो। बट फिलहाल मैं आपकी नज़र वापस इस चीज़ पर लाना चाहता हूं कि Amazon.com पर बेचना कितना आसान है। जब मैंने अपना पहला ब्रांडेड प्रोडक्ट Amazon.com पर बेचना शुरू किया, मैंने पहले ही तीन महीने में तेरह हजार डॉलर यानी कि लगभग सात लाख रुपए का प्रॉफिट जनरेट कर लिया था। उसके बाद मैंने इस प्रोडक्ट को और डेढ़ दो साल तक बेचा और एक करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट जनरेट किया, जिससे कि मैंने अपना कॉलेज एजुकेशन का लोन चुकाया। बट शायद आपको ये लगता होगा कि Amazon.com पर प्रोडक्ट बेचना मुश्किल है, बट ऐसी बात नहीं है। Amazon.com पर प्रोडक्ट बेचना Amazon.in से भी ज़्यादा आसान और बेटर है, बिकॉज वहां पर कस्टमर्स रिटर्न नहीं करते हैं। Amazon.com पर अगर आप अपने प्रोडक्ट्स को बेचोगे तो आपका कस्टमर का रिटर्न रेशियो दस परसेंट से भी कम होगा हमेशा, जबकि इंडिया में आप सबको पता होगा, अगर आपने थोड़ी भी रिसर्च की है, कि रिटर्न्स बहुत ज़्यादा आते हैं कस्टमर से। इसके साथ साथ आपकी अर्निंग भी डॉलर में होगी, जबकि आपके खर्चे आप इंडिया में निकाल रहे होंगे आईएनआर में, राइट? सो आपको ये सही में सोचना चाहिए कि क्या आपको आगे बढ़कर Amazon.in पर प्रोडक्ट बेचना है या Amazon.com पर। अब अगर आपको Amazon.com पर अपना बिजनेस शुरू करना है तो मैं आपको एक बात जरूर बताना चाहता हूं कि किसी भी ecommerce business के लिए, वो भी specially on Amazon.com, the most important thing is to find a really really good product. आप जो अपना पहला प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च करो वो सक्सेसफुल होना चाहिए, उसकी सक्सेसफुल होने की प्रोबेबिलिटी हाई होनी चाहिए, ताकि जब आप अपना पैसा लगाओ, अपनी मेहनत की कमाई लगाओ, तो आपका रिटर्न भी आए, आपके पास प्रॉफिट भी आए जो आप अपने पॉकेट में डाल पाओ, राइट? तो अगर आपको एक ऐसा प्रोडक्ट ढूंढना है जो मार्केट में चुंबक की तरह चिपक जाए और आपके लिए पैसे को खींच कर ले आए आपके पास, तो आप दो चीज कर सकते हो। एक, शायद मैंने अपना वर्कशॉप अब स्टार्ट कर लिया है जिसमें मैं आपको ये सिखाऊंगा कि आप कैसे प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट ढूंढ सकते हो to sell on Amazon dot com in the US. So नीचे डिस्क्रिप्शन में वो लिंक है कि नहीं चेक कर लो, अगर लिंक है तो अभी साइन अप कर लो, बिकॉज मुझे नहीं पता कि इसका कौन सा बैच लास्ट होगा और कब मैं इसे नहीं करूंगा। तो अगर लिंक है और लिंक एक्टिव है और अगर आपको दिख रहा है कि अगले हफ्ते या अगले दो हफ्ते के अंदर एक वर्कशॉप होने वाला है, This is the first thing that I would ask you to do is invest in the workshop and learn how can you find products live with me on the workshop. ये बहुत ही एक्शनेबल वर्कशॉप होगा जिसमें आप ये सीख पाओगे कि कैसे आप Amazon dot com के लिए प्रोडक्ट्स ढूंढ सकते हो जो बहुत सारे पैसे कमाएं। अगर मेरा वर्कशॉप बंद पड़ा है तो आप मेरे कोर्स को डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो और जब आप साइन अप करोगे कोर्स के लिए तो मैं आपसे मिलूंगा one to one on a Zoom session, जब मैं आपको कोर्स का एक्सेस दूंगा, आपसे मेरी बात होगी, मैं आपको समझूंगा और आपकी जर्नी भी हम डिफाइन कर पाएंगे। टू समराइज द वीडियो, आप bina GST के Amazon dot in पर प्रोडक्ट्स नहीं बेच सकते हो, बट आप Amazon dot com पर bina GST के रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, अपना बिजनेस शुरू कर सकते हो। अब ऑफकोर्स वो पूरा प्रोसेस तो काफ़ी लंबा है, अगर आपको वो जानना है तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हो, या फिर अगर आपको सीधा जंप मार के प्रोडक्ट ढूंढना है तो आप मेरा वर्कशॉप या कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। See you in the next video.
मेरा नाम आशीष है और मैं मलेशिया में रहता हूँ। ये जो वर्कशॉप है मेरे लिए सबसे बेस्ट रही है। इसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था मेरे लिए। छः घंटे कैसे निकल के पता ही नहीं चला।
I'm Aslam from Hyderabad. Rishiraj sir made us do the product research live. It was one of a kind experience, and this motivated me to join his community.